दोस्तों शिवजी की क्रोधी स्वरूप के बारे में तो आप सभी जानते होंगे शिवजी और माता पारवती कि ऐसी कई अद्बुत कथाएं हमने बच्पन से लेकर आज तक सुनी है और कहते हैं कि जिसके साथ कोई नहीं होता उसका साथ महाकाल देते हैं शिवजी को कई नामों से जाना जाता है वो महादेव भी हैं और बोले शंकर भी हैं भक्तों के लिए महादेव पानी जैसे शीतल और असरों के लिए आग की तरह गर्म महादेव के दो रूप होते हैं एक साकार और दूसरा निराकार दोनों रूपों में ही भगवान शिव की पूजा होती है साकार रूप में मानव रूप है जिने शंकर कहा जाता है वह उनका दूसरा रूप निराकार है जो शिवलिंग के रूप में पूजा जाता है लेकिन दोस्तो, आप मेंसे कई लोग इस बारे में ज़्यादा नहीं जानते होंगे。 आखर शिव जी को ही लिंग के रूप में क्यों पूजा जाता है? और बाके किसी बगवान को लिंग के रूप में क्यों नहीं पूजा जाता? तो दोस्तो आज हम इस वीडियो में आपको शिवलिंग की पूरी कहानी बताने वाले हैं वीडियो को आंत तक जरूर देखेगा आज शिवजी के लिंग की पूजा के पीछे की पूरी कहानी हम आपको बताने वाले हैं वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करना बिलकुल भी मत भूलियेगा दोस्तो अभी कुछी दिन पहले महा शिवरात्री बीती है और देश भर में इस तैवार को बड़ी धूमधाम से मनाये गया भगवान शिव की पूझा इस दिन की जाती है और शिव को लिंग के रूप में भी पूझा जाता है लेकिन कई लोगों के मन में ये सवाल रहता है कि आखर भगवान शिव के लिंग की ही पूझा क्यों की जाती है शिवलिंग का इतिहास हजारों वर्ष पुराना है आदी काल से शिव को लिंग के रूप में पूझा जाता है शिव लिंग के रूप में भगवान शिव को पूझे जाने के लेकर कई कथाएं और मानिताएं हैं जिन में बताया गया है कि आखर सर्फ भगवान शिव को ही लिंग के रूप में क्यों पूझा जाता है बाके किसी भगवान को क्यों नहीं एन पौरानिक कथाओं की माने तो भगवान शिव को एक बार अपना होश नहीं रहा और वह बिना वस्तर के ही पूरे ब्रम्हांड में इधर उधर घूमने लगे या देखकर कई रिशी मुनियों को काफी बुरा लगा और क्रोध में आकर रिशियों ने भगवान शिव को श्राप दिया कि उनका लिंग कटकर गिर जाए और तबी उनका लिंग कटकर गिर गया भगवान शिव के लंग में इतनी गर्मी थी कि उनके लिंग की गर्म दोस्तों जैसा कि आप लोग जानते हैं कि दुनिया भर में शिवलिंग कई प्रकार के होते हैं और सभी पर जल चड़ाने के रीती सदियों से चली आ रही है कहा जाता है कि अमरत मंतन के दौरान विश को जगत में फैलने से रोकने के लिए विश को समाप्त करना बहुत जरूरी था तब भगवान शिव ने सारा विश अपने कंठ में रोक लिया जिसके कारण उनका पूरा कंठ नीला पढ़ गया दोस्तों क्या आप जानते हैं तब ही से उन्हें नील कंठ भी कहा जाता है विश पीने की वज़े से भगवान शिव का दाह बढ़ गया और उस दाह को खत्म करने के लिए शिवलिंग पर जल चड़ाने की परमपरा है माश शिवरातरी पर्व को शिवलिंग की पूजा करके ही मनाया जाता है शिवलिंग के पूझे जानी के पीछे एक और कथाप्रा चले थे। लिंग महापुरान के अनुसार एक बार भगवान ब्रह्मा और विश्णु के बीच श्रिश्टता का विवाद हो गया। जब उनका विवाद बहुत अधिक बढ़ गया, तब अगनी की ज्वालाओं में ल प्रूत नहीं मिला, निराश होकर दोनों देव फिर से वहीं आ गए, जहां उन्होंने लिंग को देखा था, वह आने पर उन्हें ओम की ध्वनी सुनाई दी, जिसको सुनकर उन्हें अनुवा हुआ कि यह कोई शक्ती है, और उस ओम के स्वर के अरादना करने लगे। भगवान ब्रह्मा और भगवान विश्नु की अरादना से प्रसंद होकर उस लिंग से भगवान शिव प्रकट हुए और सदबुधी का वर्दान दिया, दियो को वर्दान देकर भगवान शिव चले गए और एक शिव लिंग के रूप में स्थापित हो गए, यहीं भगव भगवान शिव को जोतरलंग के रूप में भी पूजा जाता है। पुरुष लिंग यानि पुरुष का प्रतीक माना जाता है। उसी तरह शिव लिंग का अर्थाच शिव का लिंग नहीं बलकि शिव का प्रतीक। शिव लिंग का अगर संदी बिछेद करके आप देखेंगे तो पाएंगे कि शिव का सही अर्थ क्या है। शिव का अर्थ ह जोत चलाकर पूजा कर रहे थे लेकिन रिशी मुनियों का ध्यान के अंद्रित नहीं हो पा रहा था क्योंकि वह जोती बार-बार तेज हवा की वज़ से बुझ जा रही थी तब सभी रिशियों इस फोल्बार तेज सरने के शिव जी से आराधना की स्वधियों की आराधना से खुश committed कर लिया इस तरह से रिशी मुनी ध्यान के इंद्रित करने में सपल हो सके तब ही से शिवलिंग की पूजा का विधान है शिव महापुरान का नुसार एक मात्र भगवान शिव ही ब्रह्म हरूप होने के कारण निराकार कहे गए हैं भगवान शिव को पूझने वाले काई लोग इस बात पर यकीन करते हैं कि शिव की लीला में बहुत शक्ती होती है और इसके आपको वग्यानिक प्रमान भी देखने को बिल जाएंगे जिसके साकष आपको हरपा और मोहनजोदोरो में मिलते हैं हरपा और मोहनजोदोरो की खुदाई में पत्थर के बने लिंग और योनी मिले हैं एक मूर्थी ऐसी मिली है जोसके गर्ब से पौधा निकलते वे दिखाया गया है। यह माना जाता है कि आरंबिक सब्वेता के लोग प्रकृति की पूजा करते थे। वह मानते थे कि संसार के उत्पत्ति लिंग और योनी से हुई है। इसलिए लिंग और योनी की पूजा करन तत्वों से बना है इन तत्वों में मन बुद्धी पांच ग्यानिंद्रियां पांच कामिंद्रियां और पांच वायू शामिल हैं वायू पुरान के नुसार लिंग उसे कहते हैं जिसमें प्रलाय काल में समस्त स्रिष्टी जिसमें लीन हो जाती है और पुनास्रिष्टी काल में जिससे प्रकट हो जाती है इस तरह दुनिया भर की संपून उर्जा ही लिंग की प्रती इक मानी जाती है शिवलिंग की पूजा करने से पूजा जाता है शुबलिंग का अर्थ अनन्त भी होता है वो श्रक्ति जिसका कोई अन्त नहीं है और उनêmement के जैसा कोई और नहीं है बगवान शिव देवों की भी देव हैं शिव को चाहे भोले शंकर के रूप में पूझा जाए या फिर शिवलिंग के रूप में वो अपने भक्तों का हमेशा भला करते हैं वो कहते हैं ना मेरा कोई क्या बिगार पाया जब मेरे सर पर है महाकाल का साया वीडियो पसंद आई हो तो कॉमेंट में एक बार हर हर महादेव लिखना बिलकुल मत बूलिएगा दोस्तों वीडियो को लाइक और शेयर करना भी मत बूलिएगा इस तरह की वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना भी बिलकुल मत बूलिएगा दोस्तों आपको स्क्रीन पर दो और वीडियो दिखाई दे रही है जिससे देखने के लिए स्क्रीन पर क्लिक करें